शिक्षकों की नियुक्ति करा करके Tejashwi ने बड़ा स्कोर एक कर लिया है बिहार की राजनीति में। तो हो सकता है कि इस बार खाता खुल जाए उनका। और जो राज्यसभा का चुनाव होने वाला था, जगह खाली हुई थी, तो उसमें भी चर्चा हो रही थी कि रोहिणी आचार्य को मिलेगा या एमएलसी में जाएंगी, मगर वो नहीं हो सका।
हम्म। हम्म।
तो वो देर सवेर उनकी एंट्री होनी तय है।
हम्म।
लालू प्रसाद ने अब खुल करके एक तरह से कहिए कि अपने परिवार का समर्थन किया। उन्होंने परिवारवाद के खिलाफ बोलने के लिए मोदी की आलोचना भी की, कहा कि उनका परिवार ही नहीं है तो वो क्या बोलेंगे।
हम्म। हम्म।
और वंशवादी राजनीति के एक प्रतीक राहुल गांधी भी बैठे हुए थे मंच पर, तो ये एक तरह से राहुल गांधी को भी इससे संबल मिला होगा कि उन पर जो अटैक होता है तो बचा होगा।
हम्म। हम्म। Lalu यादव nitishkumar पर खुलकर बोले, उसको आप कैसे देखते हैं?
और nitishkumar पर वो बोले, मगर फिर उन्होंने ये भी कहा कि अब आएंगे तो भगा देंगे। बीच में जो चर्चा हो रही थी कि वो कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे हैं Nitish, फिर पलटी मारेंगे, ऐसी कई हलकों में चर्चा हो रही थी। तो एक तरह से उस चर्चा का उन्होंने खंडन किया है। माले का इस तरह से ज़्यादा संख्या में आना ये एक रणनीतिक तरीका था उनका कि सीट के दबाव में वो ये दावा करेंगे ज़्यादा सीटें लेने के लिए, तो अपनी ताकत दिखलाई उन्होंने गांधी मैदान में उनके साथ में।
हम्म। हम्म।
तो मगर कांग्रेस की कोई भूमिका नहीं थी, वो गेस्ट आर्टिस्ट मात्र थी, उनके मंच पर आए बड़े नेता।
तो सीट बंटवारा में भी कहीं गेस्ट आर्टिस्ट जैसा ही तो रोल नहीं रहेगा?
बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही रोल रहेगा।
हम्म।
लालू की ही चलेगी, लालू और Tejashwi यही मिल करके बिहार में जो इंडिया गठबंधन है उसका सारा हिसाब किताब तय करेंगे।
हम्म। हम्म। क्या अब सपा बिहार में भी चुनाव लड़ने के तैयारी में है? नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, आज पूरे देश की नज़र बिहार पर टिकी हुई थी, क्योंकि आज इंडिया फ्रंट की Maharally राजधानी पटना के गांधी मैदान में आयोजित थी। बीते 10 दिनों से tejashwiyadav ने पूरे बिहार का भ्रमण करके सभी जनता को गांधी मैदान में बुलाया था। इस रैली में tejashwiyadav की पार्टी के अलावा आईएनडीआईए फ्रंट के तमाम राजनीतिक दल मौजूद थे, जिनकी बिहार में वजूद है, और आज मंच पर भी वो नज़ारा देखने को मिला। साथ ही यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव भी पहुंचे थे। तो इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। सबसे पहला सवाल, जो भीड़ उमड़ी थी, जिस तरीके का नज़ारा गांधी मैदान में देखने को मिला था, उसको आप कैसे देख रहे हैं?
इस भीड़ ने tejashwiyadav की ताकत का एहसास कराया। भीड़ अच्छी थी, ये विरोधी भी मानेंगे कि भीड़ अच्छी थी।
हम्म।
और उसमें Tejashwi ने अकेले मेहनत की थी।
हम्म।
Tejashwi की मेहनत का परिणाम था कि वो गांव-गांव घूमे थे और लोगों को आमंत्रित किया था। तो इससे दो तीन बातें बिल्कुल स्पष्ट हो जाती हैं। एक तो कि उन्होंने अपनी पार्टी में लालू प्रसाद की जगह ले ली है और उनके समर्थकों ने, राजद के कार्यकर्ताओं ने उनको अपना नेता पूरी तरह से मान लिया, उनके प्रति वो समर्पित हो गए हैं।
हम्म।
अब परिवार के बाकी लोग इस दौड़ में पीछे छूट गए हैं। तो ये tejashwiyadav, आप कह सकते हैं कि अब tejashwiyadav के नाम से ही राष्ट्रीय जनता दल की नई पहचान मानी जाएगी, जानी जाएगी।
हम्म। हम्म।
और उसी का एहसास हुआ गांधी मैदान में। उन्होंने जिस तरीके से भाषण दिया और सभी नेता जिस तरह से उनको संबोधित कर रहे थे, तो उनका रुतबा बढ़ा है, कद बढ़ा है, इससे राजनीतिक हैसियत भी बढ़ी है।
हम्म।
और ये एनडीए के लिए, भाजपा और nitishkumar दोनों के लिए एक बड़ी चुनौती बन करके Tejashwi उभरे हैं।
हम्म।
अब उस चुनौती से कैसे निपट पाते हैं एनडीए के नेता, ये देखना होगा।
इस भीड़ को लेकर कई तरह की चर्चाएं भी अब छिड़ गई हैं। बहुत लोग कह रहे हैं कि ये राजद की नहीं वाम दलों की भीड़ थी, यहाँ हरे झंडे से ज्यादा लाल झंडे दिखाई दिए। ये जैसा बीजेपी ने भी अभी कुछ समय पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बात कही है, इसको आप कैसे देखते हैं?
नहीं, ठीक है, वाम दल के लोग थे, मगर वाम दल की भी भीड़ आई तो वो भी एनडीए के लिए खतरा है कि वाम दल के पास अगर उतना जन समर्थन है तो वो जन समर्थन Tejashwi के लिए है, राजद के लिए है, ना कि एनडीए के लिए, भाजपा या Nitish के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो खतरा बरकरार है। ये ज़रूर है कि भाकपा माले के लोग काफ़ी अच्छी संख्या में थे और वो ज़्यादा इसलिए दिख रहे थे कि उनके हाथ में झंडे थे, तो जहाँ झंडों की भीड़ दिखती थी तो वो दूर से ही पहचान में आ जाती थी।
हम्म।
और राजद के नेताओं ने झंडा नहीं लिया था, बहुत कम लोगों ने झंडा लिया था। वो ज़्यादातर बसों में और छोटी-छोटी गाड़ियों में लोग आए थे, सूट बूट वाले लोग थे, तो इसलिए झंडा लेने में उस, उनको झिझक भी महसूस हो रही थी, इसलिए उन्होंने झंडा नहीं लिया।
हम्म। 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 हम्म।
मगर माले की जो पहचान रही है बिहार में कि वो एकदम गांव के गरीब और निचले तबके की पार्टी है, उससे जुड़ी हुई रहती है, उसका एहसास आज फिर हुआ।
हम्म।
जो भी आधे वस्त्र शरीर पर पहने हुए, भूखे प्यासे पैदल चलते हुए लोग आए और वो हाथ में झंडा लिए नारा लगा रहे थे, तो ये उनका कमिटमेंट भी दिखता है। माले कमज़ोर ज़रूर हुई है, मगर फिर भी अभी उसकी ताकत बरकरार है।
हम्म। कांग्रेस?
कांग्रेस तो गेस्ट आर्टिस्ट की भूमिका में थी, क्योंकि कांग्रेस ने ना कोई परिश्रम किया, ना कहीं सभा की, ना रैली को सपोर्ट किया।
हम्म। हम्म।
हाँ, उसके नेता ज़रूर, बड़े नेता जो हैं खड़गे साहब और राहुल गांधी, ये दोनों ज़रूर आ गए और उन्होंने भाषण भी दिया।
राहुल गांधी। हम्म।
तो इसमें राहुल गांधी का भाषण तो बिल्कुल वही घिसा पिटा पुराना जो एक रिकॉर्ड वो चला रहे हैं पिछले दो साल से, अडानी अंबानी, वही रिकॉर्ड यहाँ भी चलाया।
पूरा। हम्म। हम्म।
बिहार के बारे में उन्होंने कहा कि बिहार से ही क्रांति होती है।
हम्म।
ये ठीक कहा कि बिहार से ही क्रांति हुई थी कि कांग्रेस का किला ढह गया था और वो आज तक फिर वो स्थापित नहीं हुआ, चाहे वो सतहत्तर में हुआ हो, चौहत्तर आंदोलन की वजह से, या फिर उसके बाद लालू प्रसाद के उदय से हुआ हो।
हाँ। हम्म।
तो वो किला ढहा था कांग्रेस का, बिहार की वजह उसमें बड़ी थी।
जो मंच सजा था, जिस तरीके से नेताओं की भीड़ उमड़ी थी, लेकिन सबसे बड़ा सवाल एक और उठ रहा था जिसकी चर्चा भी अब शुरू हो गई है कि अब तक पॉलिटिकल तौर पर रोहिणी आचार्य, लालू प्रसाद यादव की बेटी, कभी सार्वजनिक रूप से मौजूद नहीं हुई, लेकिन आज मंच पर मौजूद थी और लालू प्रसाद यादव ने उनका नाम भी लिया। तो क्या माना जाए कि आगामी लोकसभा चुनाव में वो कहीं ना कहीं से चुनाव भी लड़ते दिखाई दे सकती हैं?
उनकी इच्छा है सदन में जाने की।
हम्म।
अभी तो जो राज्यसभा का चुनाव होने वाला था, जगह खाली हुई थी, तो उसमें भी चर्चा हो रही थी कि रोहिणी आचार्य को मिलेगा या एमएलसी में जाएंगी, मगर वो नहीं हो सका।
हम्म।
तो वो देर सवेर उनकी एंट्री होनी तय है।
हम्म।
और जिस तरह का वो बयान देती हैं, Social Media पर जिस तरह से सक्रिय हैं, तो वो राजनीतिक जागरूकता उनमें है और वो राजनीति में आएंगी ज़रूर।
हाँ। हम्म।
और लालू प्रसाद ने अब खुल करके एक तरह से कहिए कि अपने परिवार का समर्थन किया।
ये।
उन्होंने परिवारवाद के खिलाफ बोलने के लिए मोदी की आलोचना भी की, कहा कि उनका परिवार ही नहीं है तो वो क्या बोलेंगे, किसका सपोर्ट करेंगे, हमारे पास परिवार है, बड़ा परिवार है, तो लोग जाएंगे, राजनीति करेंगे, इसमें कोई गलत बात नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी उन्होंने परिवारवाद, वंशवादी राजनीति का खुलकर समर्थन किया आज।
हम्म।
और वंशवादी राजनीति के एक प्रतीक राहुल गांधी भी बैठे हुए थे मंच पर, तो ये एक तरह से राहुल गांधी को भी इससे संबल मिला होगा कि उन पर जो अटैक होता है तो बचा होगा।
हम्म। हम्म।
मगर इसमें एक महत्वपूर्ण बात ये है कि आप अनुपस्थित थी इस रैली से, ममता बनर्जी भी अनुपस्थित थी, जबकि ये दोनों अभी हैं, इंडिया के साथ हैं, अलायंस के साथ हैं, तो ये दोनों नहीं आए।
हम्म।
इसका मतलब कि उनके रिश्ते ठीक नहीं हैं लालू प्रसाद से इन दिनों, इसलिए वो दोनों नहीं आए, या फिर भ्रष्टाचार के मामले से थोड़ा सा वो डिस्टेंस रखना चाहते हों तो इसलिए नहीं आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब अखिलेश यादव ज़रूर आए और दक्षिण के भी कोई नेता नहीं आए।
हम्म।
तो ये पूरी एनडीए की रैली आप नहीं कह सकते हैं, ये तेजस्वी और माले की रैली कह सकते हैं।
पूरे महागठबंधन की है ना?
हाँ, बिहार के महागठबंधन की रैली, बिहार के महागठबंधन की रैली ये थी,
हम्म। ये जरूर थी, लेकिन देश के इंडिया की रैली नहीं थी।
रैली नहीं थी, हाँ, इंडिया की रैली नहीं थी।
हम्म। तो सर ये अपने जो भीड़ आई थी उस पर चर्चा हमने कर ली, लेकिन अब Tejashwi यादव का जो भाषण रहा, बीते दिन जब सरकार से बाहर हुए थे तो सदन में गरजे थे, उसकी भी खूब चर्चा हुई। अब पीएम मोदी बीते दिन आए थे, उन्होंने बेगूसराय औरंगाबाद में जो बात कही, Tejashwi यादव ने आज एक एक का चुन चुन कर जवाब दिया है।
हाँ, Tejashwi यादव ने बोलने में महारत हासिल की है इधर, और वो अच्छा बोलने लगे हैं और टू दी पॉइंट बोलते हैं, मगर राहुल गांधी उनके मुकाबले अब कमज़ोर वक्ता के रूप में दिखते हैं, क्योंकि इनकी Tejashwi के भाषण में विविधता होती है और नई नई चीज़ें वो बोलते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे नौकरी का एक एजेंडा उन्होंने पकड़ा है तो हर सभा में नौकरी का जिक्र ज़रूर करते हैं, मगर उसके बाद Nitish कुमार पर हमला भी बहुत शालीनता से करते हैं और नए तरीके से करते हैं, कोई पुराना स्टाइल वो ही रिपीट नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म। नए तरीके से।
और मोदी पर भी हमला करते हैं तो बड़ा संभल करके और सलीके से करते हैं। तो एक संजीदा राजनेता के रूप में वो उभरे हैं और ये बिहार की राजनीति में अच्छी उनकी पकड़ इससे महसूस हुई है और ये आगे तक जाएंगे ऐसा लगता है।
आज उन्होंने विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी को भी लपेटे में ले लिया, कहा कि एक फाउल माउथ है, एक लाउड माउथ है।
<laughs> हाँ, तो राजनीति में तो ये सब चलता रहता है, आलोचना प्रत्यालोचना होते रहती है, तो ये कोई नई बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
और सम्राट चौधरी चूँकि उनके घोर विरोधी हैं, जब वो सदन में हमला कर रहे थे Nitish कुमार पर, तो Nitish की पार्टी तो जवाब नहीं दे पाई उस शैली में, मगर उस समय सम्राट चौधरी ने ही खड़े होकर के अपने भाषण में जवाब दिया था कि Lalu के राज में कैसे ज़्यादती हुई, उनके परिवार पर कैसे अत्याचार किया गया राजनीतिक विरोध के चलते, तो वो कह के उन्होंने जवाब दिया था।
हम्म। हम्म।
तो ये प्रतिद्वंदिता चलती रहती है राजद में और सम्राट चौधरी में, तो इसलिए उन्होंने वो बदला यहाँ लिया कि सदन में उन्होंने कहा तो यहाँ उसका जवाब उन्होंने दिया।
हम्म। अखिलेश यादव के इस रैली में आने का क्या मतलब निकाला जाए? क्या अब सपा बिहार में भी चुनाव लड़ने के तैयारी में है?
अखिलेश यादव तो उनके परिवार के हैं, अब, अब पारिवारिक रिश्ता है Lalu यादव और अखिलेश यादव के साथ।
हम्म। लेकिन ये तो राजनीतिक मंच था।
हाँ, ये राजनीतिक मंच था तो इन लोगों ने बुलाया होगा, Tejashwi यादव ने उनको बुलाया होगा इसलिए वो आ गए।
हम्म। हम्म।
और अगर वो समाजवादी पार्टी यहाँ से चुनाव लड़ती रही है, पहले भी लड़ती रही है, मगर उसके साथ दुर्भाग्य ये है कि वो सिर्फ चुनाव के समय सक्रिय होती है।
हम्म। हम्म।
पहले कई राजनेता यहाँ थे जिनकी अच्छी पहचान थी और वो समाजवादी पार्टी के लिए कमिटमेंट उनका रहता था, मुलायम सिंह के साथ उनका जुड़ाव था, तो वो सक्रिय रहते थे।
हम्म।
मगर बाद के दिनों में समाजवादी पार्टी बिल्कुल यहाँ से साफ हो गई, तो फिर उसके बाद चुनाव के समय थोड़ी सक्रियता दिखती थी, अब वो भी नहीं दिखती है।
हम्म।
तो अगर वो यहाँ सीट मांगते हैं और चुनाव लड़ने की कोशिश करते हैं तो फिर राजद भी वहाँ मांगेगी सीट यूपी में कि हमको भी यहाँ सीट दिया जाए।
हम्म।
तो इसलिए हमको नहीं लगता है कि वो यहाँ लड़ेंगे, क्योंकि अभी उनको वहाँ अपना पूरी पूरी ताकत केंद्रित करने की ज़रूरत है यूपी में। तो इसलिए बिहार में वो फिर पैर पसारना नहीं चाहेंगे और वहाँ ज़्यादा उनको ताकत दिखलानी है यूपी में।
तो पहली बार आज सत्ता से बाहर होने के बाद Lalu यादव नीतीश कुमार पर खुलकर बोले, उसको आप कैसे देखते हैं?
और नीतीश कुमार पर वो बोले, मगर फिर उन्होंने ये भी कहा कि अब आएंगे तो भगा देंगे, नहीं लेंगे।
हम्म।
मगर ये सिर्फ बोलने की बात है, क्योंकि जब गठबंधन टूटा था उनका तो उस समय उन्होंने कहा था कि आएंगे तब देखा जाएगा कि उस समय क्या होगा, आवें तो।
हम्म।
तो ये अभी उनका बदला हुआ स्टेटमेंट था कि आएंगे तो भगा देंगे।
हम्म।
तो ये बीच में जो चर्चा हो रही थी कि वो कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे हैं नीतीश, फिर पलटी मारेंगे, ऐसी कई हलकों में चर्चा हो रही थी। तो एक तरह से उस चर्चा का उन्होंने खंडन किया है और ये उन्होंने इसलिए कहा है कि वो पूरी ताकत के साथ रहना चाहते हैं इंडिया गठबंधन के साथ।
हम्म।
तो वो दिखलाना चाहते थे अपना कमिटमेंट कि हम एकदम डटे हुए हैं, कोई आए या जाए उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो वो कांग्रेस को भी ये दिखलाना चाहते थे, दूसरे दलों को भी दिखलाना चाहते थे कि हमारी एकजुटता अटूट है और हम पूरी तरह से साथ हैं।
तो इस Maharally के भीड़ का सीट के बंटवारे में आईएनडीआई फ्रंट के अंदर क्या असर पड़ेगा? क्योंकि राजद की भीड़ थी, वाम दलों की भीड़ थी, कांग्रेस की भीड़ गौण थी, तो ऐसे में माना जाए कि कहीं सीट बंटवारे में फंसा हुआ है पेच।
ताकत दिखलाने का मतलब जो माले ने ताकत दिखलाया या वाम दलों ने दिखलाया, बा, वाम दलों के दूसरे दूसरी पार्टियां माने सीपीआई के लोग भी थे, मगर ज़्यादा थे उसमें माले के लोग।
हम्म। हम्म, सीपीआई, सीपीएम मालिक है।
तो माले का इस तरह से ज़्यादा संख्या में आना ये एक रणनीतिक तरीका था उनका कि सीट के दबाव में वो ये दावा करेंगे ज़्यादा सीटें लेने के लिए, तो अपनी ताकत दिखलाई उन्होंने गांधी मैदान में और इस ताकत के आधार पर वो सीटों की बार्गेनिंग करेंगे कि हमको हमारी क्षमता, हमारी ताकत, हमारे जन समर्थन के हिसाब से सीटें मिलें।
हम्म। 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 हम्म।
और कांग्रेस के लोग आए भी थे कि नहीं उस <laughs> रैली में, ये तो आ, ब, ब, समझ में नहीं आता है, क्योंकि उनका कहीं कोई उसमें रोल नज़र नहीं आया।
हम्म। हम्म। नहीं आया। हम्म।
आ, कहीं कोई झंडा, पताका, स्वागत द्वार कुछ नहीं था, मगर उनके बड़े नेता आए थे तो कुछ छोटे नेता भी आए ही होंगे उनके साथ में। तो मगर कांग्रेस की कोई भूमिका नहीं थी, वो गेस्ट आर्टिस्ट मात्र थी, उनके मंच पर आए बड़े नेता।
तो सीट बंटवारा में भी कहीं गेस्ट आर्टिस्ट जैसा ही तो रोल नहीं रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही रोल रहेगा।
हम्म।
और राहुल गांधी इसमें हमको नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि वास्तविकता क्या है, बिहार में उनकी ताकत कितनी है।
हस्तक्षेप करें। हम्म। हम्म।
आ, तो इसलिए वो लालू की ही चलेगी। लालू और Tejashwi यही मिल करके बिहार में जो इंडिया गठबंधन है उसका सारा हिसाब किताब तय करेंगे, सीटों कौन कौन कहाँ से लड़ेगा, किसको कितनी सीटें मिलेंगी, ये पूरी तरह इनके हाथ में है।
हम्म। हम्म। तो सर Nitish कुमार के जाने के बावजूद भी माना जाए कि इंडिया फ्रंट बिहार में उतना कमजोर नहीं है जैसा भीड़ था।
नहीं, Nitish के आने से थोड़ा सा प्लस होता है, मगर Nitish का जो समर्थक वर्ग है या जो उनका वोटर है वो मूलतः राजद विरोधी है।
हम्म। हम्म।
राजद विरोध के चलते ही उन्होंने समता पार्टी बनाई थी राजद जनता दल से अलग होकर के, फिर वो बाद में राजद बना वो।
हम्म।
तो उनके साथ वही लोग ज़्यादा हैं जो राजद को पसंद नहीं करते हैं।
नहीं करते
हालांकि पहले राहुल गांधी भी लालू प्रसाद को पसंद नहीं करते थे, मगर अब दोनों की ट्यूनिंग गजब की बन गई है।
नहीं करते थे। हम्म।
तो ये राजनीति में चलता रहता है, मगर अभी भी उनका Nitish कुमार का जो बेस है वो राजद विरोधी है।
हम्म।
तो उनके आने से थोड़ी ताकत बढ़ती राजद की, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती और उसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा नहीं उनको मिलता।
हम्म।
राजद अपने आप में सक्षम पार्टी है यहाँ और सबसे बड़ी पार्टी रही चुनाव में, उसने सबसे ज़्यादा सीटें जीती।
हम्म।
तो पिछले चुनाव में जो विधानसभा का चुनाव हुआ था उस समय भी Tejashwi की रैलियों में भीड़ आती थी, सभाओं में काफ़ी भीड़ आती थी।
हम्म।
तो उस समय तो ये लग रहा था कि सरकार बन जाएगी, मगर उतनी सीटें नहीं आई उनको और ये लोग गठबंधन में मिल कर के सरकार इन्होंने बना ली।
हम्म।
असल में दिक्कत ये है राजद के साथ कि वो तो ठीक है, मजबूत है, मगर उसके जो सहयोगी दल हैं वो उसको सपोर्ट नहीं कर पाते हैं, वो सीटें ले करके हार जाते हैं।
नहीं कर पाते। हम्म।
तो ये समझ गई है राजद अब, इसलिए उनको सीटें भी कम मिलेंगी, क्योंकि वो सीटें अगर राजद लड़ेंगी तो वहाँ बेहतर परफॉर्मेंस उनका होगा, मगर कांग्रेस या दूसरे दल लड़ेंगे तो ज़्यादातर सीटें वो हार जाते हैं।
तो पिछली बार की तरह इस खाता खुलने से बच जाएगा। पिछले बार तो खुला ही नहीं, इस बार खुल जाएगा राजद का।
अब अब ये कहना अभी मुश्किल है, मगर एक आकर्षण बहुत ज़बरदस्त है, वो जो नौकरी वाला इशू है, वो शिक्षकों की नियुक्ति करा करके Tejashwi ने बड़ा स्कोर एक कर लिया है बिहार की राजनीति में।
हम्म।
तो हो सकता है कि इस बार खाता खुल जाए उनका और नौजवानों का एक बड़ा वर्ग उनके साथ जुड़ा हुआ है, वो उनको समर्थन दे रहा है, तो इस बार हो सकता है कि कुछ बेहतर हो परिणाम।
हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो देखिए, बिहार की राजनीति में आज का दिन बहुत बड़ा था, क्योंकि हर किसी की निगाहें राजधानी पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान पर टिकी हुई थी, जहां पर इंडिया फ्रंट की Maharally आज आयोजित थी। इस रैली में बिहार की राजनीति में जो दम रखते हैं वो तमाम विपक्षी पार्टी के नेता मंच पर मौजूद थे। कुछ परिवार के चेहरे भी Lalu यादव के वहां पर दिखाई दिए। कई कयास भी लगाए जा रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच चर्चा भीड़ की काफी ज्यादा हो रही है। वैसे तो जब से Tejashwi यादव सत्ता से बाहर हुए हैं, जनविश्वास यात्रा पर हैं, उनके भीड़ की चर्चा, उनकी यात्रा की चर्चा खूब होती थी, लेकिन आज गांधी मैदान में जो भीड़ उमड़ी थी उसकी चर्चा हुई है। लेकिन वाम दलों ने जिस प्रकार से झंडा उठाया है उस पर भी बात जरूरी थी और देखना होगा कि इसका असर लोकसभा चुनाव के सीट बंटवारे पर कितना पड़ता है। कांग्रेस, वाम दल और राजद किस प्रकार से सीटों की संख्या अपने में बांटते हैं, कौन कितने पर चुनाव लड़ता है। और सवाल यह भी है कि क्या रोहिणी आचार्य भी इस बार लोकसभा चुनाव में मैदान में उतरते दिखाई देंगी। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।